वह कहता है आपका हमारी एनने चनल में आज की प्रमाइक बाता हूंगा एक्जियो पेलेटर बैलेंस को अपने वैंकोर में कैसे ट्रांसा करें वह भी विद लाइप प्रूफ के साथ कितनी लोग को मैं वीडियो दे चुका हूं बट उसके बाद भी कहते हैं प्रूफ दीजे चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंस आप देख सकते हैं इनको पेमेंट रिसीव हुआ है यह है 4700 रुपीज और इन्होंने यह जो किया है पेमेंट किया था यह मैंने जो ट्रिक बताया आपको एक्जियो पहले में कई वीडियो बना चुका हूं तो उसको ही द अडियो प्रोफ आने आपको दिखा करते हैं उनredit को ट्रांसर करने के बाद किया उसके बादर भी इन्होंने यह प्रिणे एक और कह्ते हैं यह पर न्युट कर दे रहा हूं अब आई आप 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 इसमें आपको 24 आवर्स में ही बैलेंस मिलता है इसमें आप 24 आवर्स का समय लगता है अब इसमें आप अकाउंट कैसे क्रियेट करेंगे क्या करना होगा इस्टेप बाइस्टेप प्रोसेस में बताने वाला हूँ पूरा वीडियो देखिएगा इस एप का लिंक आपको डिसमें मिल जागा लिंक पे क्लिक करेंगे इसमें आपको अकाउंट क्रियेट करना है कैसे करना है चली मैं आपको बताता हूँ तो फ्रंस इस एप पे आनने के बाद जश्ट अभी आपको अपना नेम टालना होगा यहां पर पहले हम साइनिंग कर लेते हैं नेम डालिएगा इमेल आईड डालिएगा मोबाइल नमर डालिएगा और आपको यहां पर इन्वाइट कोड आपको डिसकेंट मिल जाएगा पहले आप इसमें लॉग इन कर लिजएगा लॉग इन करने के बाद इसमें आपको कवाईसी भी करना है कवाईसी के लिए आपको अधार काड पैंक काड होना चाहिए एतना आपको याद रखना है अधार काड पैंक काड होना चाहिए आपके पास करेंगे तो जश्ट अभी आपको रेजिटर्ड मुबाल नमबर अपना डालना होगा और डालने के बाद जश्ट आपको यहाँ पे सेंड OTP वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे अब आप पूछेंगे रेजिटर्ड मुबाल नमबर कौन सा तो जो अभी आप साइन अप कर रहे तो जो मुबाल नमबर अपना डाले तो वही सेम आज़ा मुबाल नमबर यहाँ पे डालके सेंड OTP वाले सेक्शन में क्लिक कर देना होगा तो फ्रेंड जैसा आप सेंड OTP वे क्लिक करेंगे जर्ट आपके मुबाल पे एक OTP आई होगा OTP आप डालये गर डालने के लोगिन वाले सेक्शन में आपको क्लिक कर देना होगा तो आपको फ्रेंस यहाँ पे लॉगिंग करेगा आईजा बटन देखने को मिला इस पे क्लिक करके लॉगिंग करेंगे तो फ्रेंस लॉगिंग करने के बाद जश्ट अभी आपको यहाँ पर अपना फूल नेम डालना होगा जो आईजा आपके अधार कार्ड में होगा अपना फादर नेम डालना होगा और आपको यहाँ पना मुबाइल नमबर यहाँ पर आटोमेटिकली ले लेगा साथी तार अपना जिंडर सिलेक करना होगा फीमेल है की मेल है यहां पे अपना ptm नमबर डालना होगा अगर आपके पास ptm नमबर नहीं है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं यह अज़ा optional है अगर आपके पास है तो अपना ptm नमबर डाल दिजेगा बट यहां पे ध्यान रखिएगा पेटियम नंबर आपको वही डालना है जो आप यहां पे अकाउंट क्रियेट कर रहा है मतलग कि अकाउंट क्रियेट करते समझ जो भी आप डॉक्मेंट से यहां पे देंगे जिसका भी डॉक्मेंट देंगे उसी का पेटियम नंबर होना चाहिए उसी name आपके bank account में भी होना चाहिए नहीं तो आपका account suspended कर दिया जाएगा और आपका यह account close कर दिया जाएगा अब मैं आपको आगे process बताता हूँ आपने पे टियम नंबर डाल दिया या ऐसा आपने इसको skip कर दिया ज़स्ट अभी आपको यहाँ पर registered email ID डालना होगा जो अभी आप sign up कर रहे था जो email ID आपको यहाँ डालना होगा जो आपके अधार कार्ड में address हो आपको डालना होगा फूल address और safe वाले section में आपको click कर देना होगा तो next नेक्स्ट वाले page पे आजाएगा आने बाद अभी आपसे पूछेगा आपका अधार कार्ड नमबर तो आप अपना अधार कार्ड नमबर देखके जो आपका अधार कार्ड नमबर होगा वो यहाँ पे आपको इंटर करना है OTP आपको यहाँ पे डाल के submit कर देना होगा verify OTP वाले section में आपको click कर देना होगा फ्रेंट जैसे ही आप OTP डाल के verify वाले section में click करेंगे जश्ट आभी आप आजाएंगे इस page पे यहाँ पे अभी आपको बताया जाएगा कि आपको अपना यहाँ पे bank card नमबर डालना होगा तो जो भी आपका bank card नमबर वो bank card यहाँ पे आपको enter कर देना है enter करने कवाद send वाले section में आपको click कर देना होगा फिर फ्रेंट्स आप आजाएंगे last page पे जिस पे आपको अपना account details देना जो भी आपको bank के पास है उस जिस भी bank में आपको पैसे चाहिए वो bank account आप details यहाँ पे देंगे ऐसा यहाँ पे नहीं चलेगा सापसाँ नीचे लिखा हुआ है कि आपका bank नाम अधार card नाम से match होना चाहिए आन्या था आपका account को suspend कर दिया जाएगा तो यहाँ पे अभी आपको क्या करना होगा तो फ्रेंट्स यहाँ पे अभी आपको account number डालना होगा जस्ट आपका bank name डालना होगा ठीक है और यहाँ पे अभी आपको डालना होगा IFC code यह आपको डालने के बाद send के section में आपको click कर देना होगा तो फ्रेंट्स अभी आपको यहाँ पे register mobile number फिर से डालना हो इंटर करना हो send OTP वाले section में click कर देना होगा next अभी आपको यह नमबर फिर OTP डालेंगे डालने वाद login वाले section में click करेंगे next अभी आपका जो QIC complete हो चुका है successful हो चुका है आपका जो account है वो अभी successfully verified हो चुका है अब आपको क्या करना है directly आपको home page पे आ जाना है आप लोग ने पूरा process समझ लिया कि आपको इसमें account कैसे create करना है और कैसे किवाईसी करना है ठीक है bank account details का जो मैंने आपको पेटियम का जो concept बता है और पेटियम का और बैंका डीटियल दोनों का concept भी आपको समझ में आ गया होगा आपको यहां पे भी मिल जाएगी ठीक है इसी कटेगी में जाना आपको अपना balance ट्रांसवाग कैसे करना है इसके लिए अब आपको मान लिए अपने course वाले section आपको click किया click करने के बाद just अभी आप यहां पे अले section में आ गया है अभी आपको यहां पे इसी तीन प्रोड़क्ट दिख रहा है और यह तीनों जो प्रोड़क्ट है यह कोई भी आपके address पे send नहीं किया जाएगा नहीं आपको इस प्रोड़क्ट को buy करने बाद cancel करना है कुछ भी न प्रांसवा करना तो अब एक हजार रुपए यहां पर एड कर लीजे मतलब एक हजार कही प्रोड़क्ट करना तो दो हजार कर दिखाता हूं ठीक है तो यहां पर मैंने क्लिक करने के बाद just अभी आपको यहां पे आपका address वगरा मांगेगा तो आपको यहां पना address डालना ह सकते हैं डालने के बाद just अभी आपको pay and place वाले order वाले section में क्लिक करना होगा अपको यहां पर थोड़ा से स्क्रॉल डाउन करना होगा अब करने के बाद आपको EMI वाला option देखना हो मिलता है इस पर आपको क्लिक करना होगा ठीक है तो आपको भी ऐसे ही सिंपल से कर देना है तो इस पर क्लिक करेंगा continue क्लिक करके मैं डेन कर देता हूं लागीन करके फाइनली मेरा जो पेमेंट देन हो चुका है और यवर आउडर हैस बीन प्लेश्ट आपको जो अदर कंफर्म हो चुका है अब आपको कोई भी और कैंसिल नहीं करना कि कितने लोग मैसेज कर रहे थे क्या वो आउडर कैंसिल करना कोई आडर कांसिल करने का दूरत नहीं है बस आपको course वाले section में जाना है जाने को जितना भी आपको balance निकालना उतना आपको course वाले section में जाके उस product को उतने quantity में आपको buy कर लेना कोई भी दिक्कत आती है तो आप comment करेंगा उसका reply मिल जाएगा नहीं तो आप directly यहाँ पे call support दिया गया है आप पूछ सकते हैं अब रही बात जो मैंने आपको वीडियो मताए step by step उसको अच्छे से ध्यान रखिएगा याज रखिएगा और फालतू कि यहाँ पे आप question बिल् को हमें हमारे घर भेजा जाएका तो ऐसा कुछ नहीं यह एक as a digital product है course है इसको आप buy करना है और buy करना के बाद से wait करना 24 hours का आपका जो balance है आपके account में आ जाएक तो फ्रेंट्स फाइनली मेरे 24 hours हो चुके है मेरा जो balance हो मेरे account में मेरे पेटिया नंबर पे आ चुका है